जरा सोचो अचानक आस्मान से बिजली गिरने से तुम्हारे शरीर में तिलस्मी शक्तिय हो जाएं मेरा नाम है विशाल, अनोकी फिल्मस में आपका स्वागत है और चलिए सुनते हैं हमारी आज की कहानी कहानी की शरवात एक फैक्टरी से होती है जहां कई सो मजदूर अपने हकों के लिए धरना प्रदर्शन कर रहे थे इसी बीच फैक्टरी के मालिक ने मजदूरों के नेता को बाचीत करने के लिए फैक्टरी के अंदर बुलाया जिसके बाद दो मजदूर फैक्टरी के अंदर चले गए और उधर मजदूरों का धरना प्रदर्शन भी रुख गया उसी समय सैम नाम का एक बच्चा पास के घर की चट पर बैट कर ये सब देख रहा था घर पहुँचने के बाद सैम अपने पिता का इंतजार कर रहा था जिनका नाम थार रुद्र और असल में मजदूरों के इस धरने की शुरवात भी रुद्र नहीं की थी इसलिए जब सैम ने अपने पिता से पूछा कि ये धरना क्यों किया जा रहा है तो उन्होंने जवाब दिया कि एक इनसान को हमेशा सचाई का साथ देना चाहिए और उनकी ये बाद सैम के दिमाग में बैट गई उधर मजदूरों के नेताओं को फैक्टरी में गए हुए तीन दिन हो गए थे पर उनका अभी तक कोई अता पता नहीं था इसलिए रूद्र ने अपने साथियों के साथ मिलकर फैक्टरी पर हमला कर दिया और वहीं दूसरी तरफ जब सैम और उसकी माँ डेला उननेताओं को ढूणने के लिए जब उनके घर पहुँचे तो वो उननेताओं को अपने घर पर अराम करता देखकर हैरान रह गए ये देखते ही डेला समझ गई कि ये सब रूद्र को मारने का एक प्लैन था इसलिए वो तुरंथ ही अपने पती को बचाने के लिए भागी पर रास्ते में पैर फिसलने की वज़े से उसके पैर पर बहुत जादा चोटा गई इसलिए डेला ने सम को भाग कर अपने पता को बचाने को कहा उधर लड़ाई के दौरान रूद्र के ही एक साथी ने पीछे से आकर उस पर चाकू से अमला कर दिया जिसके बाद उसकी मौके पर ही मौत हो गई और जब तक सैम वहां पहुँचा तो उसे सिर्फ अपने पता की लाश मिली जिसे देख कर वो बेचारा बहुत रोया पर साथ ही उसके अंदर बदले की आग भी भरती जा रही थी और अब वो किसी भी हालत में अपने पता के कातिलों से बदला लेना चाहता था और फिर जैसे ही वो एक शील्ड को बगड़ कर जोर से चिलाया तो अचानक से उसे एक जोरदार बिजली का जटका लगा जिसने उसे उठा कर पीछे फैंक दिया पर इसी बीच वहां मौझूद सभी शील्ड तूट गई जिसे देखकर सभी लोग हैरान थे और जैसे ही वो सैम को पकड़ने के लिए आगे बढ़े तो उन्हें भी जोरदार बिजली का जटका लगा कुछ सालों बाद एक दिन सैम की मा कुछ सामान लेने के लिए शेहर से बाहर गई इधर सैम अकेले नहीं रहना चाहता था लेकिन उसके पास कोई दूसरा चारा भी नहीं था लेकिन कुछ दिन बीच जाने के बाद भी उसकी मा घर वापस नहीं आई वही सैम के पास मौजूद सारा खाना भी खतम हो गया था इसलिए उसे मजबूर होकर खाना ढूनने के लिए घर से बाहर निकलना पड़ा जहां कुछ मवाली लड़कों ने उसे बिना बात के पीटना शुरू कर दिया पर जैसे ही वो सैम को जान से मारने लगे तब ही वहाँ आगू नाम का एक लड़का पहुँच गया और उसने बीच में आकर सैम की जान बचाई कुछ घंटो बाद जब सैम की आँख खुली तो वो एक अंजान जगा पर आगू के साथ था उसे होश में देखते ही आगू ने उसे गली के लड़कों से दूर रहने के लिए कहा इतनी तेज नहीं भाग पाया जिस वज़े से वो पीछे ही चूट गया इसके बाद सैम ने उसी शहर में रहते हुए छोटी मोटी नौकरियां करना शुरू कर दिया कुछ सालों बाद सैम एक प्रिंटिंग प्रेस में सेक्यार्टी गार्ड की नौकरी करने लगा और वो अब भी आगू की बात मानते हुए गली के लड़कों से दूर ही रहता था लेकिन वो अभी भी बिजली से बहुत जादा डरता था इसके बाद हम एक पार्टी में कुछ लोगों को पैंग और्ट नाम के एक आदमी के बारे में बात करते हुए देखते हैं उनके मताबिक पैंग और्ट का बचपन बहुत ही जादा मुश्किल था और बचपन में ही उसके परिवार को जिन्दा जला दिया गया था जिसके कुछ दिनों बाद ही उसका एक रिष्टेदार उसे एक अनाथ आश्रम में छोड़ कर चला गया जहां उसके साथ के सभी बच्चों को बहुत जादा परिशान किया जाता जिससे परिशान होकर एक दिन पैंग और्ट ने सभी बच्चों को इखटा किया और साथ मिलकर अनाथ आश्रम के सभी मालिकों को ही मार दिया इसके बाद पैंग और्ट खुद मालिक बनकर उस अनाथ आश्रम को चलाने लगा अब पैंग और्ट एक अंडर वर्ल्ड डॉन बन चुका था जो देश के गैर कानूनी धंदों का काफी बड़ा हिस्सा चलाता था साथ ही उसके पास अनाथ बच्चों की एक फौज भी थी जिन्हें वो लोगों को मारने की सुपारी दिया करता और अब उसके एक प्लान के मताबिक एक ड्रग को चावल में मिला कर पूरे देश में फैला दिया गया था जो की प्रेगनेंट औरतों को बहुत जादा नुकसान करता था इस बीमारी के देश में फैलते ही एंटी डोड की मांग बड़ी तेजी से बढ़ गई ये एंटी डोड एक लैब ने बनाया था इसलिए इसे पास करने के लिए पार्लियमेंट में एक बैठक हुई जहां दो पार्टियों के बीच बहस छिड़ गई एक पार्टी में तो पैंग और के साथ ही थे जो इस एंटी डोड को रोकना चाते थे वहीं दूसरी तरफ हैरी और मैक्स थे जिन्होंने ये बिल पास करके एंडी डोड को जनता तक पहुँचाने का फैसला कर लिया था पार्टी में जब पैंग और ने मैक्स से हाथ मिलाने के लिए अपना हाथ आगे किया तो मैक्स ने उससे हाथ मिलाने से मना कर दिया जिससे पेंग और को बहुत जादा गुस्ता आया और जब मैक्स वापस घर जा रहा था तो पेंग और के आदमियों ने उसे बीच रास्ते से ही उठा लिया जिसके बाद उन्होंने मैक्स और उसके पूरे परिवार को जान से मार दिया उधर जब सैम अपने बाथरूम में नहा रहा था तो उसे अपने बगल वाले घर से चलाने की आवाज आई और जब वो वहाँ पहुँचा तो उसने देखा कि कुछ गुंडे वूलैन नाम की एक आउरत को लूटने की कोशिश कर रहे थे सैम खुद को रोक नहीं पाया और उसने तुरंट ही उन गुंडों को पीटना शुरू कर दिया गुंडों के वहाँ से भाग जाने के बाद वूलैन ने सैम का धन्यवाद किया पर रात को जब सैम अपनी नौकरी पर था तो कई सारे गुंडों ने अचानक से उस पर हमला कर दिया और जब उन्हें लगा कि सैम मर चुका था तो उन्होंने उसकी लाश को नीचे फैंक दिया उस वक्त वहाँ बारिश भी हो रही थी और इसी बीच एक बार फिर से बिजली सैम के उपर गिरी और उसे वापस से खोश आ गया उस बिजली के जटके ने न जाने कैसे उसके शरीर की सारी चोटों को ठीक करके उसे वापस से जिन्दा कर दिया अगले दिन जब सैम मार्किट गया तो उसकी नजर वूलैन पर पड़ी जो अपने साथियों के साथ मिलकर गुंडों से बचने का रास्ता ढूंड रही थी पर तभी अचानक से वहाँ गुंडे आ गए और उन्होंने सैम का पीछा करना शुरू कर दिया लेकिन इस बार उसके पास बिजली की थाकत थी उसने बड़ी ही आसानी से उन सभी गुंडों को हरा दिया और उसकी जीत से इंप्रेस होकर वूलैन ने सैम को उसकी टीम का हिस्सा बनने को कहा पर सैम को इस सब में कोई दिल्चस्पी नहीं थी वो तो बस शानती से काम करके एक आहम जिंदी की बिताना चाहता था लेकिन फिर उसी शाम गुंडों ने उनकी पूरी मार्किट में ही आग लगा दी और जब सैम की मुलाकात वूलैन से हुई तो वूलैन ने उस से कहा कि अगर कोई इनसान किसी जरूरत-मंद की मदद नहीं कर सकता तो वो इक इनसान ही नहीं है वूलैन की ये बात सुनकर सैम को अपने पिता की आद आ गई और उसने वूलैन का साथ देने का फیसला किया इसके बाद से उसने एक मास्क पहन कर गुंडों को पीटना शुरू कर दिया और ऐसी ही एक लड़ाई के दौरान एक आदमी ने पीछे से आकर सैम का थोड़ा सा खून निकाल लिया पर इसके बावजूद भी सैम को कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि वो जानता था कि उसकी सारी चोटें बिजली की मदद से ठीक हो जाएंगी उधर निउस में बताया जा रहा था कि सभी प्रेगनेट महिलां एक जानलेवा बीमारी से लड़ रही थी और ये जानलेवा बीमारी उन्हें चावल खाने की वज़े से हुई थी दरसल पैंगॉक का प्लान था कि पहले वो इस बीमारी को फैलाएगा और उसके बाद इसका एंटीडोट बेच कर पैसे कमाएगा वहीं दूसरी ओर सैम ने अपनी ताकत पर काबू पा लिया था इसलिए अब उसने अपनी एक सूपर हीरो कॉस्ट्यूम भी तयार कर ली थी जिसे पहन कर वो लोगों की मदद किया करता अब उसने इन गुंडों को मारना शुरू कर दिया था और इन ही गुंडों में से एक था वाइलनिस्ट आदी सुलिमान जो पैंगॉक की अनाथ बच्चों की टीम का हिस्सा था साथ ही मार्केट में आग भी उसी ने लगाई थी उधर पैंगॉक के बॉडिगार्ड अजीज और उसके एक साथी ने जमीन में खड़ा खोद कर एक सीक्रेट डबे को बहार निकाला और वहीं हैरी ने बाकी आफिसर्स से मिलकर उन्हें बताया कि इस बीमारी के पीछे पैंगॉक का हाथ है इसलिए उन सभी ने एक साथ मिलकर पैंगॉक को रोकने का फैसला किया जिसके बाद वो लोग मदद मांगने के लिए सैम के पास पहुँचे साथ ही हैरी ने उस दवाई के एंटी डोट को बटवाने को भी कहा उधर जब पैंगॉक के सामने आदी सुलिमान की लाश को लाया गया तो उसे बहुत जादा गुस्ता आया और उसने अपनी टीम को एक बार फिर से इखटा होकर सैम के खिलाफ युद्ध करने को कहा बिना टेस्ट किया हुआ एंटी डोट पहुँचाने का अदेश दे दिया पर थोड़ी देर बाद ही हैरी को एक फोन आया जिसने उसे बताया कि एंटी डोट असल में पैंगॉक की फैक्टरी से ही जाने वाला था जिसका मतलब था कि अगर उसे नहीं रोका गया तो लोगों तक एंटी डोट भी पहुँच सकता है हैरी ने तुरंथ ही सैम को फोन करके मदद करने को कहा पर जैसे ही सैम ने फोन नीचे रखा तो उसकी नजर पैंगॉक और उसके साथियों पर पड़ी जो वहाँ उसे मारने के लिए आये थे पैंगॉक ने बिना समय कवाते हुए अपने साथियों को तुरंथ ही सैम पर हमला करने को कहा पर सैम ने अपनी खास शक्तियों के मदद से बड़ी आसानी से सब को धुल चटा दी और जैसे ही पैंगॉक पीछे से सैम पर हमला करने वाला था तभी आयन मौके पर हैरी ने वहाँ आकर उसे गोली मार दी दूसरी और वो जूठा एंटी डोड लोगों तक पहुँचने ही वाला था और मामले की गंभीरता को समझते हुए सैम तुरन थी एक बाइक लेकर एंटी डोड को रोकने चला गया और आखिरकार श्रेयसी नाम की एक लड़की की मदद से वो उस काड़ी को रोकने में काम्याब भी हो गया उसने तुरन थी उस एंटी डोड की बाटल को उठाया और फिर अपनी शक्तियों की मदद से एक साथ सारी बाटल को तोड़ दिया बिल्कुल वैसे ही जैसे उसने बच्पन में सभी शील्ड्स को तोड़ा था एंटी डोड के खतम होते ही सभी लोग खतरे से बाहर थे अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं अगली वीडियो में